Balance diet है ना, ये balanced diet क्या होता है? हम लोग बहुत पहले से भी ये वर्ड सुनते आ रहे हैं, balanced diet, balanced diet. देखिए सिंपल में समझें तो ऐसा डाइट है ना, ऐसा डाइट जिसमें आपको हर वो फूड हो जो हमारे बॉडी के लिए ज़रूरी है, या फिर ऐसा डाइट आप ले रहे हैं जिसमें आपको all the necessary requirement of our body present हो, है ना, उस फूड में। तो इस सब चीज़ों को कलेक्टिवली हम लोग क्या बोल देते हैं, balanced diet. मतलब बिल्कुल बैलेंस है ना। अगर आप balanced diet ले रहे हैं तो आप हेल्दी रहेंगे, सीधा सीधा मतलब है। तो balanced diet में क्या क्या आ जाएगा, जैसे हमारे शरीर को क्या क्या चाहिए बताइए। कार्बोहाइड्रेट चाहिए, प्रोटीन चाहिए, फैट चाहिए, विटामिन चाहिए, मिनरल चाहिए। अगर ये सारा चीज़ आप प्रॉपर अमाउंट में अपने शरीर को दे रहे हैं, है ना, अपने डाइट के थ्रू, अपने डाइट के थ्रू अलोंग विथ, है ना, रफेज है, रफेज, वाटर, इन सब के साथ, इन सब चीज़ों का आप सेवन कर रहे हैं अपने डाइट में, तो इसका मतलब ये हुआ आप balanced diet ले रहे हैं। आप कैसा डाइट ले रहे हैं? balanced diet ले रहे हैं और आप हेल्दी रहेंगे। चलिए, तो balanced diet क्या होता है इसको हम लोग लिख लेते हैं और अच्छे से समझ लेते हैं। Balanced diet, balanced diet में लिखते हैं the diet, the diet in which the diet in which all the essential essential foods are essential nutrients are essential nutrients are present present in proper amount in proper amount proper amount along with along with along with roughage roughage and water. Proper amount का क्या मतलब हो गया? देखिए प्रॉपर अमाउंट का मतलब ये हो गया एक फिक्स्ड अमाउंट में, एक आसपास का फिक्स्ड अमाउंट में जो ना बहुत ज़्यादा हो ना कम हो। जैसे फॉर एग्जांपल ले लेते हैं, अगर हमारे शरीर को पाँच सौ ग्राम कार्बोहाइड्रेट पर डे चाहिए, है ना, फॉर एग्जांपल, तो हमको अगर पाँच सौ अमाउंट का कार्बोहाइड्रेट, पाँच सौ ग्राम पाँच सौ ग्राम का कार्बोहाइड्रेट या साढ़े चार सौ, साढ़े पाँच सौ, इन सब के आसपास अगर हम ले रहे हैं तो आप हेल्दी ले रहे हैं, मतलब हेल हेल्दी हैं आप। जो कार्बोहाइड्रेट का अमाउंट ले रहे हैं वो प्रॉपर अमाउंट ले रहे हैं। वहीं अगर आप बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, प्रो बहुत ज़्यादा मतलब आपको पाँच सौ gram carbohydrate per day consume करना चाहिए, उसके बदले आप पंद्रह सौ ग्राम कंज्यूम कर रहे हैं, है ना, या फिर दो ही सौ ग्राम कंज्यूम कर रहे हैं, ये प्रॉपर अमाउंट नहीं हो गया, ये इम्प्रॉपर अमाउंट हो गया। और जितना हमको चाहिए उतना ही आप रेगुलर ले रहे हैं, इसका मतलब आप प्रॉपर अमाउंट ले रहे हैं। समझ में आया ये चीज़, प्रॉपर अमाउंट का मतलब। चलिए, ऐसा डाइट जिसमें सारा एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हो प्रॉपर अमाउंट में, कैसा अमाउंट में, प्रॉपर अमाउंट में, अलॉन्ग विथ रफेज और एंड वाटर, रफेज और वाटर के साथ वो सारा फूड आइटम जो आप ले रहे हैं जिसमें प्रॉपर अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स हो, इन सब को कलेक्टिवली हम लोग क्या बोल देंगे, balanced diet, है ना। The diet in which all the essential nutrients are present in proper amount along with roughage and water, these diets are called, these diets are called, yeah, this diet is called, this diet is called balanced diet. क्या बोलेंगे इसको, balanced diet. अच्छा, बैलेंस डाइट जो होता है ये आपको वेरी करता है ना। देखिए, बैलेंस डाइट जो होता है ये आपको अलग अलग फैक्टर पे डिपेंड करता है। किसका बैलेंस, सब आदमी का, हर एक इंसान का बैलेंस डाइट सेम नहीं हो सकता। वो डिपेंड करेगा सेक्स पे। सेक्स का मतलब वो मेल है या फीमेल है, है ना, इस चीज़ पे ही बैलेंस डाइट वेरी करता है। डिपेंड करता है एज पे, एज कितना है, कि कितना एज को कितना अमाउंट में लेना चाहिए, इस चीज़ पे भी वेरी करता है। ऑक्यूपेशन पे भी वेरी करता है बैलेंस डाइट। जिस इंसान जो है जिसको बैलेंस डाइट चाहिए उसका ऑक्यूपेशन क्या है, वो लेबर है या ऑफिस में दिन भर बैठे रहते हैं, इन सब चीज़ों पे भी बैलेंस डाइट क्या होता है, वेरी करता है। तो हम एक चीज़ इससे बोल सकते हैं, बैलेंस डाइट जो होता है वो डिपेंड करता है किन किन चीज़ों पे डिपेंड करता है। सबसे पहली चीज़ सेक्स पे, लिंग पे डिपेंड करता है। दूसरी चीज़ बैलेंस डाइट जो होता है वो आपको एज पे डिपेंड करता है। एक और चीज़ बैलेंस डाइट जो होता है वो आपको ऑक्यूपेशन पे डिपेंड करता है, है ना। जिस इंसान का आप बैलेंस डाइट बना रहे हैं उसका ऑक्यूपेशन क्या है, इन तीन फैक्टर पे मेनली बैलेंस डाइट जो होता है वो डिपेंड करता है। चलिए इसको लिख लेते हैं। Balance diet depends on, balance diet depends on किन किन चीज़ों पे डिपेंड करता है बताइए। सबसे पहले sex of person, sex of person मतलब वो मेल है या फीमेल है, है ना। जनरली मेल और फीमेल की बात करते हैं हम लोग, तो इन सब का बैलेंस डाइट अलग अलग हो सकता है। दूसरा, ये डिपेंड करता है आपको age of the person, age of the person, वो जो पर्सन है उसका एज कितना है, इस बात पे भी डिपेंड करता है। तीसरा, depends on occupation of the person, occupation of the person, है ना। इन तीन चीज़ों पे आपके balanced diet जो है वो डिपेंड करता है। अब देखिए, एक balanced diet में जनरली जो होता है किसी एडल्ट का, उसमें किसका मात्रा कितना होना चाहिए। अब हम लोग इस चीज़ की बात करें तो ये सबका अलग अलग होगा। जैसे क्या है, हम लोग ये सब न्यूट्रिएंट्स के बारे में पढ़ चुके हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, है ना, फैट्स, विटामिन्स, है ना, protein, fats, vitamin, minerals, roughage, minerals minerals roughage, ये सब क्या है, न्यूट्रिएंट्स है। अच्छा, लगभग कार्बोहाइड्रेट जो होता है ना, आप जो balanced diet ले रहे हैं उसमें कार्बोहाइड्रेट का मात्रा लगभग सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। कितना होना चाहिए बोलिए? Sixty percent. और जो आप प्रोटीन ले रहे हैं उसका मात्रा टोटल डाइट का टोटल डाइट का कार्बोहाइड्रेट सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। सपोज कर लीजिए, अगर आप सपोज फॉर एग्जांपल आप सौ ग्राम ले रहे हैं, है ना, balanced diet, अगर आपका उसका वेट सौ ग्राम है, उनमें से साठ ग्राम सिर्फ कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए और पच्चीस ग्राम जो होना चाहिए वो आपको क्या होना चाहिए बोलिए, प्रोटीन होना चाहिए। पच्चीस ग्राम क्या होना चाहिए, प्रोटीन होना चाहिए। और फैट का जो है क्या होना चाहिए, पंद्रह परसेंट। कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट। और बाकी ये सब जो होता है ना कम अमाउंट में चाहिए, है ना, लेस अमाउंट में। बताए थे विटामिन, मिनरल्स, ये सब जो होता है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है। कैसा न्यूट्रिएंट्स है बोलिए, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है, मतलब इसका जो अमाउंट है वो हमको कम चाहिए, तो ये चीज़ होता है। अब देखिए कार्बोहाइड्रेट is sixty percent, आप जितना भी फूड ले रहे हैं या balanced diet उनमें सिक्सटी परसेंट होना चाहिए कार्बोहाइड्रेट, ट्वेंटी फाइव परसेंट होना चाहिए आपका प्रोटीन, फिफ्टीन परसेंट हो जाए आपका क्या, फैट्स। अब जोड़ के देख लीजिए ये सब मिला के कितना हो जाएगा, पच्चीस पाँच तीस चालीस साठ चालीस सौ परसेंट, है ना, हंड्रेड परसेंट तो लगभग हो गया। और ये सब जो होता है ना बहुत कम अमाउंट में चाहिए, बहुत उसका जो वेट होता है वो वेट करें तो बहुत कम चाहिए, बहुत लेस अमाउंट में चाहिए। तो मेनली हम लोग को balanced diet में ये सब चीज़ों का सेवन करना चाहिए। तो हम लोग ये सब चीज़ तो देख चुके हैं, कार्बोहाइड्रेट किन किन चीज़ों में कार्बोहाइड्रेट मिलता है उनका सेवन कीजिए, किन किन चीज़ों में विटामिन मिलता है, प्रोटीन मिलता है, फैट मिलता है, तो इन सब चीज़ों का हम लोग को सेवन करना है।
अब हम लोग देखते हैं मेंटेनेंस ऑफ फूड, है ना। फूड जो होता है, देखिए फूड जनरली अगर आप उसको खुले में रख दीजिए, उसका सही से प्रोटेक्ट नहीं कीजिए तो वो ख़राब हो जाएगा, है ना, वो स्पॉइल हो जाएगा, है ना। तो उस चीज़ को कैसे मेंटेन किया जाए, फूड के क्वालिटी को, फूड को कैसे प्रिजर्व किया जाए, है ना, फूड को माइक्रोब्स के एक्शन से कैसे बचाया जाए, इन सब के बारे में हम लोग अच्छे से समझेंगे। देखिए सबसे पहला चीज़ है maintenance of food quality. Food के क्वालिटी को हम लोग कैसे मेंटेन करके रखें। मान लीजिए अगर अच्छा क्वालिटी है वो हमेशा अच्छा क्वालिटी रहना चाहिए। इस चीज़ को किस तरह से मेंटेन रखें, या हमेशा नहीं तो बहुत दिनों तक उसका क्वालिटी ठीक ठाक रहना चाहिए। इस चीज़ को मेंटेन करने के लिए हम लोग क्या क्या काम करते हैं या कौन कौन वो सब प्रोसेस है जिसके थ्रू हम लोग फूड के क्वालिटी को मेंटेन करके रख सकते हैं, उसको हम लोग अच्छे से समझते हैं। देखिए प्रोटेक्ट फूड फ्रॉम स्पॉइलिंग और कंटामिनेटिंग, है ना। मेंटेनेंस ऑफ फूड में हम लोग क्या चीज़ पढ़ने वाले हैं, फूड को कैसे हम लोग प्रोटेक्ट करें, कैसे बचाएं फ्रॉम स्पॉइलिंग। स्पॉइलिंग मतलब ख़राब होना, है ना, सड़ जाना, सड़ने से। दूसरा कंटामिनेटिंग। कंटामिनेटिंग का क्या मतलब होता है, इम्प्योरिटी का ऐड हो जाना, मतलब कुछ इम्प्योर सब्सटेंस आके मिल गया, वो अब कंटामिनेट हो गया, वो अब सही नहीं रहा, वो अब ख़राब हो चुका है ना, वही चीज़ है। Food may spoil at any stage. Food जो होता है वो किसी स्टेज में स्पॉइल हो सकता है, कंटामिनेट हो सकता है। किसी स्टेज का क्या मतलब हो गया, फूड का प्रोडक्ट प्रोडक्शन से लेके, है ना, उसके लास्ट स्टेज तक, है ना, तो किसी स्टेज में फूड क्या हो सकता है आपका, स्पॉइल हो सकता है, है ना। वो डिपेंड करता है कब उस पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म अटैक कर दे तो वो स्पॉइल हो जाए। तो इस अटैक से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अटैक से और भी डिफरेंट फैक्टर होता है जिससे फूड स्पॉइल होता है। इन चीज़ को हम लोग को बचा के रखना है, इसी चीज़ को बोलते हैं मेंटेनेंस ऑफ फूड क्वालिटी, है ना। अब देखिए इसमें सबसे पहला आता है क्लीनिंग the food. हम जो भी फूड का इस्तेमाल करते हैं, सबसे पहली चीज़ वो कंटामिनेट ना हो, उस चीज़ को ये करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, उसको उसको वॉश करेंगे, उसको क्लीन करेंगे, है ना। अपने शरीर में इंटेक करने से पहले फूड को हम लोग क्या करते हैं, क्लीन करते हैं। जैसे कोई फ्रूट खा रहे हैं, कोई वेजिटेबल खा रहे हैं, बनाने से पहले उसको, काटने से पहले उसको धोया जाता है। धोया इसलिए जाता है, उसमें जो भी कंटामिनेशन है, जो भी इम्प्योरिटी है, तो वो क्या हो, वो पानी के साथ बह जाए। हम लोग चावल ही बनाते हैं तो उसको बनाने से पहले क्या करते हैं, उसको अच्छे से धोते हैं पानी में। तो उसके धोने से क्या होता है, उसमें जो भी कंटामिनेशन है वो गायब हो जाएगा, वो पानी के साथ बह गया। हमको अब क्या चाहिए, प्योर चावल चाहिए। तो उसी तरह है। लेकिन इसमें एक बात ये भी होता है, अगर किसी भी फूड वेजिटेबल को और फ्रूट को अगर आप ज़्यादा धोइएगा खाने से पहले तो उनमें से हो सकता है कुछ मिनरल विटामिन गायब हो जाए। जैसे एक बार सीटेट में क्वेश्चन आया कि अगर आप चावल को बनाने से पहले बार बार धो रहे हैं तो उनमें से क्या गायब हो जाएगा, तो उनमें से विटामिन गायब हो जाएगा। विटामिन में भी स्पेशली कौन सा, विटामिन बी, है ना, विटामिन बी गायब हो जाएगा उसमें से। यही चीज़ है। चलिए देखिए, अब जो है पहला क्या है, cleaning the food before use. Cleaning the food before use, इस्तेमाल करने से पहले फूड को हम लोग क्या कर लेते हैं, क्लीन कर लेते हैं ना। नेक्स्ट क्या है, फूड प्रिजर्वेशन। ये क्या है, फूड प्रिजर्वेशन। ये फूड प्रिजर्वेशन क्या है, देखिए फूड प्रिजर्वेशन में हम लोग कुछ केमिकल का, कुछ सब्सटेंस का यूज करके फूड को प्रिवेंट करते हैं फ्रॉम कंटामिनेशन, है ना, फ्रॉम स्पॉइलिंग। तो इसमें जो जिस केमिकल का, जिस सब्सटेंस का हम लोग यूज करते हैं तो उस सब्सटेंस को बोलते हैं food preservatives. क्या बोलते हैं उसको, food preservative. Food preservative का क्या काम क्या बताइए। फूड preservative का काम है फूड को लंबे समय तक सही सलामत रखना, मतलब उसको स्पॉइल नहीं होने देना, उसमें कोई भी कंटामिनेशन का ऐड नहीं होने देना, है ना। ये काम किसका को, किसका है, food preservative का। अब डिफरेंट तरह का मुख्तलिफ किस्म के, है ना, फूड preservative होते हैं, जिसको हम लोग उनमें से कुछ कुछ जो इम्पोर्टेंट है उसको हम लोग देखेंगे। जैसे आप ये बताने से पहले कुछ चीज़ समझ लीजिए, है ना। मान लीजिए आप एक आम का टुकड़ा लीजिए, है ना, एक आम लीजिए, एक आम लीजिए, उसका दो चार टुकड़ा करके किचन में रख दीजिए, तो वो कितना समय तक सही रहेगा? मुश्किल से दो दिन, है ना, एक दिन अगले सुबह तक तो ख़राब हो जाएगा, या दो दिन तक सही रहेगा, तीन दिन तक सही रहेगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, वो स्पॉइल हो जाएगा, वो ख़राब हो जाएगा, उसको फिर आप खा नहीं सकते हैं, है ना। वही जब हम लोग आम का अचार बनाते हैं वो कितने समय तक सही रहता है? काफ़ी लंबे समय तक, छः महीने तक, एक साल तक, दो साल तक, कहीं कहीं तो तीन साल चार साल तक पुराना अचार खाते हैं ना, मतलब बिल्कुल सही सलामत है, उसमें कोई दिक्कत नहीं, खाने से भी कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा कैसे हुआ? उसमें जो यूज किया गया है, हमारे घर में जो मम्मी लोग यूज करती है वो food preservative use करती है। क्या यूज करती है? Food preservative. Food preservative क्या, जैसे हम लोग ऑयल का यूज करते हैं, हम लोग साल्ट का यूज करते हैं, हम लोग अगर मुरब्बा जैम वगैरह बनाते हैं उसमें हम लोग शुगर चीनी का यूज़ करते हैं, और भी कुछ कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो कि food preservative की तरह यूज़ किया जाता है। इन सब के बारे में हम लोग जानेंगे। तो समझ में आया food preservative क्या होता है? food preservative का काम होता है फूड को लंबे समय तक सही सलामत रखना, उसको माइक्रोब के एक्शन से बचा के रखना। माइक्रोब क्या करता है? फूड को स्पॉइल कर देता है, फूड को क्या कर देता है? कंटामिनेट करता है। इन चीज़ को बचाने के लिए क्या यूज किया जाता है बोलिए? Food preservatives. चलिए देखिए food preservation, here food preservatives are used. क्या यूज किया जाता है फूड प्रिजर्वेशन में? Food preservatives which protect food from microbial action, है ना। माइक्रोबियल एक्शन मतलब माइक्रोब का एक्शन, है ना। माइक्रोब फूड पे अपना एक्शन ना दिखा पाए, इसलिए हम लोग food preservative use करते हैं।
नेक्स्ट वन, एग्जाम्पल क्या क्या हो सकता है food preservative का? शुगर है ना, साल्ट। अच्छा, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है, सोडियम बेंजुएट, क्या बोलते हैं इसको? Sodium benzoate. Sodium benzoate एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका हम लोग यूज करते हैं एज अ food preservatives. चलिए, अच्छा ये सोडियम बेंजुएट जो होता है ये सब ढेर सारा, ये कार्बोक्सिलेट है, कार्बोक्सिलेट है। कार्बोक्सिलेट क्या है? एक ऑर्गेनिक का एक ग्रुप है जिसका एक एग्जाम्पल है सोडियम बेंजुएट। कार्बोक्सिलेट में और ढेर सारा कंपाउंड आ जाता है, उनमें एक आता है सोडियम बेंजुएट। ये चीज़ है। Vitamin E is a naturally occurring food preservative found in vegetable oil. देखिए वेजिटेबल ऑयल जो होता है इन सब में भी food preservative होता है, वो नेचुरली पाया जाता है, वो है विटामिन ई। विटामिन ई जो होता है जो वेजिटेबल ऑयल में मिलता है, वहाँ वेजिटेबल ऑयल में vitamin E act as a food preservative, मतलब food preservative की तरह ये काम करता है। चलिए आगे देखिए, सॉर्बिक एसिड, ये क्या है? एक organic compound, sorbic acid. Sorbic acid and their salt, sorbic acid से जो साल्ट बनता है वो सब भी किसके तरह यूज होता है? As a preservative, preservative की तरह यूज होता है। अच्छा, एक इपोक्साइड, इपोक्साइड एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है ना, इपोक्साइड भी किसके तरह यूज होता है? preservative की तरह। आपको तो बस एग्जाम्पल ध्यान में रखना है कौन कौन सा preservative का एग्जाम्पल है। Sugar, salt, sodium benzoate, vitamin E, sorbic acid, epoxide, ये सब जो एग्जाम्पल है food preservative का एग्जाम्पल है। अच्छा, थोड़ा सा एक चीज़ समझ लेते हैं, ये जो food preservative होता है ये माइक्रोबियल एक्शन से कैसे बचाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम लोग किसी फूड आइटम में अगर साल्ट का अमाउंट बढ़ा दें, है ना, नमक का अमाउंट बढ़ा दें, तो नमक जो होता है वहाँ पे food preservative के तरह काम करता है। वो माइक्रोब्स अगर उसमें आएगा भी तो उनका डेड हो जाएगा, वो अपना एक्शन शो नहीं कर पाएगा। वो कैसे, ऐसा कैसे होता है, इसको समझते हैं। देखिए क्या होता है, जैसे आप नमक यूज कर रहे हैं, साल्ट यूज कर रहे हैं या कोई और preservative यूज करता है, हम एग्जाम्पल ले लिए हैं साल्ट का। तो क्या करता है नमक, जो माइक्रोब्स है, है ना, माइक्रोब्स के शरीर में जो वाटर का अमाउंट है उसको क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। तो वो जो माइक्रोब्स है उसके शरीर में पानी की कमी हो जाती है। पानी की कमी के वजह से उसका क्या हो जाता है, डेड हो जाता है, उसका बॉडी डिहाइड्रेट हो जाता है ना। तो इस तरह से हम लोग food preservative का यूज करके अपने फूड को लंबे समय तक, है ना, प्रिजर्व करके रखते हैं, सही सलामत रखते हैं। चलिए, तो यहाँ पे क्या हो गया, ये चैप्टर समाप्त हो गया। अब हम लोग एक सेपरेट ही वीडियो बना देंगे जिसमें हम इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको अच्छे से डिस्कस कर लेंगे, है ना। ये वीडियो काफ़ी लंबा बन चुका है तो इसलिए इसको यहीं पे एंड करते हैं। तो हमारा पहला चैप्टर जो है वो क्या हो गया, यहाँ पे समाप्त हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे ना, नेक्स्ट चैप्टर कोई सा भी उठा लेंगे, बता देंगे नेक्स्ट चैप्टर कौन सा है। चलिए, कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर कहीं पे कोई डाउट है तो आपको कमेंट में पूछना है, है ना, बिल्कुल पूछिए, बेझिझक पूछिए। चलिए, ऑल the very best, अच्छे से पढ़ाई करिए।